दोस्तों अपने मिस्टर इंडिया फिल्म का वो गाना जरूर सुना होगा जिन्दगी की यही रीत है हार के बाद ही जीत है जिन्दगी में कब क्या हो जाए कोई कुछ नि कह सकता आज के वीडियो में हम देखेंगे किस तरह कुछ जानवर कभी अपनी तो कभी इंसानों की गलती से मौत के मुँ में पहुँच गए लेकिन खुश किस्मत वो थे उन पर इंसानों की नजर पड़ी और उन्हें बचा लिया गया इस वीडियो में कुछ चडियाएं शायद दाना चुगने के लिए यहां आई थी लेकिन वो लकड़ी की फेंसिंग में फस गई और लग रहा है जैसे ये सभी चडियाँ अपनी अंतिम सांसे गिन रही थी तब ही एक भले आदमी के नजर इन पर बड़ गई इस आदमी न अपनी सूझ गूझ का परिच्छ देते वे सावधानी से चडियाओं को अपने हाथों का सहारा देकर धीरे धीरे निकालने कुशिश की जब चडिया को थोड़ा ज़्यादा गैप मिला तोनों ने खुद भ कोशिश की और बस थोड़ा साहरा मिलते ही चडियाओं की जान पच गई और वो सभी फुर्र से उड़ गई दोस्तों भारत में बंदर को भगवान हनुमान जी का रूप माना जाता है इसलिए बंदरों के प्रती इंसानों बहुत आस्ता है ये बंदर जिसे शायद दिल का दोरा पड़ा जिसकी वज़े से उसके दिल की धड़कन डूप गई जब उस आदमी ने बंदर को देखा तुसने तुरंत उसे सीपी आर देना शुरू कर दिया वो उसे तब तक सीपी आर देता रहा जब तक की बंदर की सासे वापस उसके शरीर में लौट नहीं आई पर दोनों तरह गें इस मासूम से नन्ने कुट्टे को दीखी जो किसी इनसान की हैवानियत का शिकार बन गया इस कुट्टे को किसी इंसान दौरा ना सिर्फ बेरहमी से पीटा गया बलकि उसके चारों पैर भी काट दिये गए मगर किसी ने जब इस कुट्टे को देखा त ताकि अपने इन आर्टिफिशल पैरों के सायता से वो पपी जिन्दगी के सफर को अपने दम पर तैकर पाए यूँ तो भालू को देखकर इनसान के पसीने चूड़ जाते हैं मगर इस वीडियो में एक भालू तारों के जाल में ऐसा फसा कि उसकी जान पर बनाई तभी के जाल से निकाल लिया तारों के जाल से चूड़ते ही भालू ने जंगल में सर पर दवर लगा दी यहां खुदाई का काम चल रहा था तभी मिट्टी का बड़ा धेर हटते ही वहां कुछ अजीब सी आवाज आने लिए उस मिट्टी में एक भालू इतनी बुरी तरह दबा कुछ इंसानों की नजर जब इस चमगादर पर पड़ी तो इन्हें इस मरीद चमगादर में कुछ अंचल सी महसूस ही पास जाकर जब इन्होंने देखा और उसके पंकों को उठाया तो उसमें उसका बच्चा जिंदा लिपटा हुआ था इंसानों ने तुरंत इस बच्च और उस पर पड़ गई घबराई बकरी किसी भी सूरत में अपना सर निकालना चाह रही थी इस शक्स ने बाइक से टायर को इलग कर बकरी की जान बचा दी तो दोस्तों आज के लिए इतना ही